समस्कार दोस्तों फिलाल देखे समय हो रहा है रात के साड़े देशी हुआ है अभी फिलाल मेरा ड्यूटी जाने का समय होने लगा है तो मैं अब अपना जो जो जोली पोथी कहते हैं उसको बंद करने वाला हूँ फिलाल मैं पढ़ा रहा था पॉलिटी क्योंकि आप लोग के ये पॉलिटी से भी मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ तो जब तक चुकि पहले पढ़ूँगा नहीं अच्छे से है ना लेकि ये पॉलिटी की किताब है मेरी तो जब तक इसे मैं पहले पढ़ूँगा नहीं अच्छे से तो फिर मैं आपको बताऊंगा क्या है ना क्योंकि देखे, मैं गुडवता से समझोता नहीं करता हूँ, दोस्तों ये आप लोग को पता है, है ना, जितने भी लोग मुझे जुड़े हैं, तो आप लोग को पता है कि मैं गुडवता से समझोता नहीं करता हूँ, तो पहले मैं विधिवत इसको पढ़ लेता हूँ, उसके बाद आप लोग के सामने बिलकुल डीटेल में कहीं कोई किसी प्रकार का डाउट न रहे और किताब की बात की जाए तो मैं बिलकुल एकदम अच्छी ब्रांड वाली किताब ही पढ़ता हूँ ताकि इस बुक में दोस्तो एक चीज रहता है कि इसमें तुलूटिया ना के बराबर है ना तुलूटियां जो होती है वह ना के बराबर होती है तो ऐसे किताबों से हम जो भी question त्यार करके और आप लोग को देते हैं फिलाल मेरा duty जाने का समय होने लगा है देखिए साड़े 10 से जादा हो गया है रात साड़े 10 हो गया है ना अब मैं जाओंगा duty और फिर मैं लाटूंगा सुबा फिर सुएंगे उसके बाद कुछ questions आप लोग के लिए तियार करेंगे फिर वीडियो बनाऊंगा फिर उसको पोस्ट करूंगा तब जा करके आप लोग को मिलेगा वीडियो तो आप लोग समझ सकते हैं कि देखे कोई भी काम आसान नहीं होता है दोस्तो जैसे आप लोग अभी जो लोग नौकरी में नहीं है उनको लगता होगा कि नौकरी लग जाने के बाद बहुत आराम है देखे आराम क्या आराम जीवन में आराम है नहीं कभी अब बताएए मेरी नौकरी लग चुकी है पढ़ेगे अगर पढ़ेंगे नहीं आप तो फिर आप जो है क्या करेंगे उनके साथ सूँसे फ़ोने बति आएंगे मतलब अपने कुम्ला करके बरबात तो कर ही लेंगे हैना समय तो आप बचा ही नहीं पॉइंगे लेकिन हमारा यह मानना है कि अगर मैं पढ़ते रहता हूं किताबों के साथ रहता हूं तो मेरा जो समय है वह अच्छे कामों में लगता है है ना और कुल मिलाकर मैं यह कहना चाहूंगा कि आप लोग भी जब नौकरी पाजाएं तो पढ़ाई मत छोड़िएगा है ना पढ़ते रहेगा नौक नौकरी ले लिए उसी के लिए हम पढ़ रहें नहीं ऐसा कुछ नहीं है केवल नौकरी लेना ही मक्सद मत रखे जीवन का पढ़ेंगे तो उसके देखे कितने लाव हैं पढ़ाई के मैं आपको बता दूसायत आप लोगों को पता भी होगा लेकिन फिर भी एक वार मेरे द हुआ संगत है उससे सोता-ध दूर होते जलागत तो यहीं है कि आपका जो बुरा संगत होँ है रहे भूखा मरेंगा यह आप मान लीजित है तीसरी बात कि अगर आप सिक्षित हैं तो जिस समाज में रहते हैं उस समाज को आप आसानी से सिक्षित कर सकते हैं क्योंकि अगर आप सिक्षित हैं तो आप किसी भी चीज को किसी भी बात को लोगों तक बहुत सहजता से और आसान तरीके से पहुंचाएंगे फिर लोग आप की बात भी मानना शुरू कर देंगे है ना तो सिख्षा का आपके उपर तो प्रभाव पड़ता ही है दोस्तों यह समाज को भी प्रभावित करता है आप सिख्षित होंगे तो समाज भी सिख्षित होगा क्योंकि कहा गया है कि समाज आप से ही तो बना है समाज समाज से आप नहीं बने हैं आपसे ही समाज का निर्मान हुआ है एक एक लोगों से ही मिलकर जो है वह समाज को मत छोड़िएगा आप पढ़के देखिए जीवन भर पढ़िएगा बहुत ही मज़ा आएगा पढ़ाई के अलावा जो भी और कार्य है करिए लेकिन पढ़ाय मत छोड़िएगा जैसा आप आप देखें आप मुबाइल चलाना नहीं छोड़ते हैं गाना सुन नहीं फोन से बती आना यह तो छोड़ते ही नहीं है तो उसी के साथ इसको भी आड़ कर लिजेगा बहुत अच्छी चीज है तो इससे भी मत छोड़िएगा एक घंटे दो घंटे मैं यह नहीं कहता हूं कि कमपर्टीशन का ही आप किताब पढ़िए कोई भी किताब जैसे किसी कह कहानिे हो गया के कहानिया तो किताब पढ़िए किताब से होता किया है न कि आपको बहुत सारी आप अपने जीवन को और अपने जीवन के साथ साथ आप से जितने लोग जूड़े रहेंगे उनका भी भला कर पाएंगे तो मैं आप लोगों से यहीं कहूंगा कि इसका साथ बनाये रखेगा नौकरी लेने में तो यह सहायता करेगा ही नौकरी के बाद भी बहुत सहायता कर जाओंगा तो यहीं आपसे उम्मेद रखते हैं कि पढ़ाई को आप नहीं छोड़ेंगे और सफलता की और बढ़ते रहेंगे बढ़ते रहेंगे और देखिए अगर इसका साथ बनाए रहेंगे तो आप बहुत आगर चले जाएंगे आप कल्पना भी नहीं किये होंगे कि क् पहुंच सकता हूं वहां भी आप पहुंच जाएंगे और उसका एक मात्र साधन है बुक्स किताबें तो उमेद करते हैं अच्छा लगा होगा आज का जो यह सेशन है अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करतेगा धन्यवाद पारिए में और भी नहीं है में परना भी आप जाएंगे सीर हो झालक सेशन है प्छूर किल्यग कि अच्छा रणार साधन है रखनोर भी आप होगा हो दो गालक सेशन हैं उछयरो किन उमें काभी दो और जलक